है गाईश तो टाइटल और थमनेल देख कि आप समझी गई होंगे कि आज हम ट्राइब करेंगे अलग अलग तरह के एक्जोस्त देखते हैं अरवन 5 में सबसे बेस्ट कौन से है तो सबसे पहले हमने इसमें लगा दिया अगर आप ओवी कारवन फिनिश में तो चलिए इसका स अब नेक्स ट्राइब कर लेती हैं अपने पास एक और कुछ टाइप काई बटी है ड्यूल बैलर है यह जो आप देख सकते हैं यह सिंगल में और इसके बाद एक ऐसी प्रजेक्टर भी है तो एक सी प्रजेक्टर काफी लोगों का फेवरेट और मेरे पास कमेंट भी आ रह बसक्ते वसे इसमें बैंटाई रह चुका है तो चलिए बैंटाइप का भी एक बार साउड्सुन के देख लगते हैं कैसे साउंड करते हैं तो लेटरली जैसा कुछ बुलिट साउंड करती है से में इस तरह का साउंड है मतलब हां उसी टाइप का कुछ आप टाइम के लिए चलाने वालों वैसे अभी जो मेरा पिलान है तो वो देखते हैं या तो ऐसी प्रोजेक्टर या क्राप वी की लगाती है तो यह लग चुका है डूल बैलर एक्रापोविक तो देख सकते हैं वैसे साउंड का तो पतनी अगर लुक की बात करता लुक काफ भाई सच में बहुत ही भैंकर साउंड आ रही है बहुत मस साउंड लगा मेरे कुछ इसको शांदार वाला तो आप भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको कैसा लगा तो चलिए अपना जल्दी जल्दी से नेक्स्ट अपना चेक कर लेती हैं तो फिर देखते हैं कि कौन सेंड में सेसलेक्ट करेंंगे कि कौन सा मैं तो भाई फाइनली काफि बहुत निकालते हैं घराव चेकरिजट्र कनि कर दों यह दी दिख सकते हैं जैसे आब इसमें लिख भी है ऐसी पर्जेक्टर फोर रेसिंग रेसिंग के लिए बना हुआ हुआ तो यह चलिए अब इसको भी सुन लेते हैं साउंड मेरे को पता है इसका साउंड सच में बहुत ज्यादा मस्त और बहुत ज्यादा लाउड आने वाल है तो चलिए मैं माइक को थोड़ा से इसके पास कर देता हूं जिससे आप इसका प्रोब पर साउंड सुन सके तो करिए चलिए सस्पेंशन को करते हैं ओन तो गाइस ये था ऐसी प्रोजेक्टर तो फाइनली आमिर को जरूर बताना कि आपको इसमें से कौन सा अच्छा लगा ये कि शिट गिर चुक है अपने से तो इन में से आप बताना कौन साभी किसका साउंड आपको सबसे बेटर लगा जो अभी फिलाल में लगाने वाला हूं वैसी प्रोजेक्टर लगा कि रखूंगो कुछ टाइम के लिए बाद में देखते हैं जैसा भी प्लाइन चेंज होगा तो आप एक बार जिरूर बता देना कि कौन साभी में अच्छा लगा आपको तो चलिए में सब्सक्राइब में थांक्यू सो मच